गुरुवार को सावंगी के पैट्रिक अखिलेश सिंह ने उनके घर के पास खाली प्लॉट में उनकी मालकी की हुंडई कंपनी कार क्रमांक D L C A P nine two nine zero की चौदह लाख रुपयों की कार पार्किंग कर रखी थी। रात को चोरों ने अंधेरे का फायदा उठाकर कार की चोरी की, जिसका सभी तरफ पता करने पर कहीं भी कार नहीं मिलने से फिरियादी ने पुलिस स्टेशन सावंगी में कार चोरी की फिरियाद दर्ज की। इस शिकायत पर गुना नोंद किया गया। इस पर संजय गायकवाड़ पुलिस निरीक्षक स्थानिक गुन्हे शाखा ने स्थानिक गुन्हे शाखा के पुलिस उपनिरीक्षक सौरभ घरडे व शाखा दल के उक्त गुना में मार्गदर्शन कर समांतर जांच के आदेश दिए। इस पर पुलिस दल ने मिली सूचना के आधार पर घटनास्थल पर जाकर फिरियादी से घटनाक्रम की जानकारी ली, लेकिन फिरियादी के कथन व घटना में तालमेल नहीं होने से फिरियादी पर ही शक का दायरा बढ़ा। इस प्रकरण की गहरी जांच करने पर और मुखबिर से मिली विश्वसनीय जानकारी पर उक्त कार ये कुछ दिनों पहले से बताई गई जगह पर नहीं होने की बात पता चली। उसी प्रकार फिरियादी के घर के पास वर्गीस मैथ्यूज व पैट्रिक सिंह कुछ दिन पूर्व उक्त कार में रात को दिखाई दिए और वे पुलगांव को कार से जा रहे थे। इस जानकारी को गंभीरता से लेकर आगे की जांच पर केंद्रित करने पर पता चला कि वर्गीस मैथ्यूज ये पुलगांव में बीएससी फर्टिलाइजर कंपनी में मैनेजर है और उक्त कार उन्होंने वहां छिपा कर रखी थी। कंपनी में वर्गीस मैथ्यूज को लेकर कंपनी के परिसर की जांच करने पर वर्गीस ये डर डर कर पूछे गए सवाल का जवाब जांच दल को देने लगा। इस पर वर्गीस पर और संदेह बढ़ा। इस पर कंपनी का कोना कोना छाना गया तो एक कोने में खत के बोरे में ढीक के नीचे ताड़पत्र से ढककर उक्त कार छिपा कर रखी मिली। इस बारे में वर्गीस से पूछताछ करने पर उन्होंने कार चोरी का बीमा मिलने के लिए ये साजिश किए जाने की बात कबूली। इस पर सावंगी पुलिस दल ने दोनों को हिरासत में लेकर जब्त मुद्देमाल के साथ पुलिस स्टेशन सावंगी थाने उनके खिलाफ गुना दर्ज किया। इस कार्रवाई में पुलिस अधीक्षक प्रशांत होड़कर के निर्देशानुसार पुलिस निरीक्षक संजय गायकवाड़, सहायक पुलिस निरीक्षक महेंद्र इंगड़े के मार्गदर्शन में पुलिस उपनिरीक्षक सौरभ घरडे, पुलिस हवलदार स्वप्निल भारद्वाज व अन्य पुलिस दल ने मिलकर काम को अंजाम दिया। BCN News के लिए हिंगनघाट से रवि एनोरकर।